Hello friends, जैसा कि आज आप लोग देख रहे हैं, आज मैं आपके लिए एक नया इंस्टेंट फ़ूड लेकर आया हूँ, जो कि है हल्दीराम्स का ये पालक पनीर। तो फ्रेंड्स, ये मैंने ऑनलाइन ऐप से मंगवाया है, आप चाहें तो इसको किसी भी रिटेल स्टोर से भी ख़रीद सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट करे मैं आपको इसके बारे में और डिटेल्स बताता हूँ। तो दोस्तों, ये है हल्दीराम्स का पालक पनीर, दो लोगों को सर्व करता है और ये बिल्कुल इंस्टेंट रेसिपी है, 300 ग्राम की है ये। बाकी इसकी और डिटेल्स जानते हैं। इसके पीछे देखिए इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट और कब तक ये एक्सपायर होने की डेट दे रखी है, एक साल तक ये वैलिड है। और इसका जो एमआरपी प्राइस दे रखा है वो 165 है और 300 ग्राम का ये पैकेट है। बाकी इसकी देखें तो और न्यूट्रिशनल इंफॉर्मेशन दे रखी है। और इसको बनाना बहुत ही इंस्टेंट है, बहुत ही इजी एंड इंस्टेंट है। बस आपको इसका जो अंदर का जो कंटेंट है वो बस एक बॉइलिंग वाटर में डाल देना है तीन से पाँच मिनट के लिए, या इसका कंटेंट को आप फ्राई कर सकते हो तीन से पाँच मिनट, या इसका कंटेंट पूरा किसी बाउल में निकाल के आप इसको माइक्रोवेव भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, देखने में तो ये Palak Paneer Haldiram's का मिनट खाना बहुत ही टेस्टी सा लग रहा है। तो चलिए आइए इसको अब अनपैक करके देखते हैं कि ये अंदर से कैसा है। तो फ्रेंड्स, अब ये मैंने इसको अनपैक कर लिया है और ये अंदर से देखिए पूरा सील्ड पैकेट है हल्दीराम्स का मिनट खाना पालक पनीर। तो चलिए अब इसमें भी ये वही जो है कुकिंग इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। बाकी इसको चलिए अब इस पैक को भी एक बार खोल के देखते हैं कि ये अंदर से कैसा है। इसको मैं एक, ये देखिए अंदर से काफ़ी टेस्टी चले। इसको मैं एक बोल में आ, कर लेता हूँ सारा, फिर आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये मैंने देखिए इसको भी अनपैक कर लिया है और ये काफ़ी थिक ग्रेवी सा है। इसको बस आपको जो कुकिंग इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं वैसे ही इसको बस रेडी कर लेना है और ये बिल्कुल readytoeat है। तो चलिए मैं इसको एक बार हीट कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे बन के रेडी होता है। और इसमें आप पनीर भी देख लीजिए, काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में है, कम से कम 10 से 12 पीस हैं, जो कि दो लोगों के लिए सफिशिएंट है। तो फ्रेंड्स, इसको मैं फाइनली अब रेडी करके आपको दिखाता हूँ कि ये कैसा लगता है।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये अब पालक पनीर बिल्कुल रेडी है खाने के लिए और ये readytoeat हो गया है। इसको मैंने माइक्रोवेव कर लिया था तीन से पाँच मिनट के लिए और अब ये बिल्कुल तैयार है। आप इसको किसी के भी साथ, पराठे के साथ या रोटी के साथ या राइस के संग खा सकते हैं। और जी हाँ, इसको मैंने अलग से इसमें मिर्च का एक तड़का भी लगा दिया था ताकि इसका फ्लेवर जो है और अच्छा हो जाए। और ये देखिए काफ़ी थिक सी ग्रेवी है और इसका जो टेस्ट है वो बिल्कुल ऑथेंटिक पालक पनीर की तरह है। तो फ्रेंड्स, मैं इसको हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूँगा हल्दीराम का पालक पनीर, और दो लोगों के लिए सफिशिएंट है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये रिव्यू पसंद आया हो तो do subscribe and like my channel. Thank you very much.